नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में ये कैसा गठबंधन और कैसी सरकार कि एक दूसरे का साथ देने के बजाय एक दूसरे को नीचा दिखाने में ज्यादा ताकत झोंक रहे हैं। देखिए, अभी-अभी हमने कुछ देर पहले आपको एक दृश्य दिखाया विधानसभा का, जब विधानसभा में अकेले बीजेपी के मंत्री और विधायक बैठे थे, ना JDU का कोई नजर आया ना हम का कोई नजर आया। आखिरकार बिहार में ये चल क्या रहा है? और दूसरी तरफ आरजेडी के जो तमाम विधायक हैं वो JDU को धन्यवाद दे रहे हैं। देखिए, विपक्ष ने बहिष्कार किया, अग्निपथ योजना पर वो चर्चा करना चाहते थे, सदन में स्पीकर ने साफ तौर पर इसे चर्चा में शामिल करने से मना कर दिया। विपक्ष ने इसके विरोध में बहिष्कार करते हुए सदन में जाना मुनासिब नहीं समझा। और देखिए उस समय क्या विधानसभा का दृश्य रहा कि जनता दल यूनाइटेड भी विधानसभा में नहीं पहुंची और बीजेपी के मंत्री विधायक अकेले बैठे नजर आए। और उसके बाद जबकि अब विधानसभा में आज का दिन का सत्र समाप्त हो गया है, तो जब विधायक लोग अब बाहर निकले हैं तो उन्होंने जनता दल यूनाइटेड को धन्यवाद देना और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को धन्यवाद देना शुरू कर दिया है, खासकर राष्ट्रीय जनता दल के विधायकों ने। देखिए, ये Ritlal Yadav हैं, दानापुर से आरजेडी के विधायक हैं, और ये क्या ट्वीट करते हैं, वे लिखते हैं कि अग्निपथ के मुद्दा पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जी के साथ विपक्ष के सभी विधायक गण ने एकजुट होकर सदन का बहिष्कार किया। नोट, माननीय मुख्यमंत्री Nitish जी को भी धन्यवाद देता हूं कि जनता दल यूनाइटेड के विधायकों ने भी सदन का बहिष्कार किया। हैशटैग अग्निपथ योजना वापस लो। तो कहीं ना कहीं जो खटपट लगातार बिहार सरकार में देखने को मिल रही थी बीजेपी और JDU में, वो अब विधानसभा में भी देखने को मिल रही है। और बीजेपी को अकेले छोड़कर उसकी सहयोगी पार्टी JDU ने विधानसभा का एक तरह से कहिए अघोषित बहिष्कार कर दिया, और उस दौरान किया जब विपक्ष ने भी बहिष्कार किया था। और ऐसे में मुद्दा बिहार में गरमा गया है कि क्या यह सरकार अब चलने वाली है, क्या कुछ चल रहा है बिहार विधानसभा में, बिहार में क्या चल रहा है, सरकार में क्या चल रहा है, ये तमाम सवाल अब खड़े हो गए हैं। और नीतीश कुमार क्या सोच रहे हैं, क्या चाहते हैं, इसको लेकर भी अब राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं होने लगी हैं। क्या बिहार में सरकार बदलने वाली है, क्या बीजेपी JDU का गठबंधन टूटने वाला है, अग्निपथ योजना के क्या आग में बिहार एनडीए जल जाएगा, ये तमाम सवाल अब खड़े हो गए हैं। और इसी को लेकर अब बिहार का राजनीति जो है वो गर्म हो गया है। देखिए, माले विधायक संदीप सौरभ भी क्या कुछ लिख रहे हैं, अघोषित बहिष्कार JDU ने किया, साफ साफ तौर पर वो ये बातें लिख रहे हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि क्या कुछ अभी बिहार में चल रहा है। जब बवाल हुआ था अग्निपथ योजना को लेकर बिहार में, तो JDU ने खड़े खड़े इसका विरोध किया था और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने तो यहां तक कहा था कि इस पर पुनर्विचार करना चाहिए, ये केंद्र की योजना है, बिहार की योजना नहीं है कि JDU इस पर अपना स्टैंड ले और वो भी पक्ष में ले। और ऐसे में अब विधानसभा में यह दृश्य, जब बीजेपी अकेली बैठी हो, जबकि गठबंधन का सरकार हो, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री गायब, उनके विधायक गायब, अब ऐसे में सवाल तो उठेंगे कि क्या बिहार में सरकार ये लंबी वक्त तक चलेगी भी या नहीं चलेगी। सवाल उठ रहे हैं, देखना होगा आगे क्या होता है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।